मैं हो दिपका मैडम स्टेक से और आज मेरे पास है नया ओपो का एफ 11 तो यह जो फोन है अच्छली रिलीज मार्च में हो गया था ओपो एफ 11 प्रो के साथ पर अभी तक सिर्फ प्रो ही सेल आउट हो रहा था ओपो एफ 11 अब जाएगा सेल पर तो हम बात करेंगे इस फोन के बारे में थोड़ा डीटेल में करेंगे इसकी अन्बोकसिंग देखेंगे फर्स लोग और देखेंगे क्यामरा के सैंपल्स किस तरह का इसका जो हाइलाइट है क्यामरा 48 Megapixel वाला वो परफोंस किस तरह से दे रहा है यह नया ओपो का f11 F11 Pro और F11 दोनों साथ ही में release हुए थे बट जो F11 है उसकी sales नहीं चालूगी गई थी और अब चालू कर रहे हैं OPPO वाले तो यहाँ पर जो pricing दी गई है box पर F11 की वो है 21,990 रूपे पर अब जो इसकी launch के पर अब जो इसकी actual sale price निकाली है वो थोड़ी और कम करके निकाली है जो launch price थी उससे भी उस बारे में हम वीडियो के end में बात करेंगे तो चलिए open करते हैं यह box यह अभी हम आपस 4GB प्लस 128GB वाला variant है तो open करते ही उपर मिलता है आपको एक छोटा box उसके बाद हमारा device OPPO F11 और देखते हैं क्या क्या चीज यह box में मिलती है एक बड़ा वूक चार्जिंग सपोर्ट करने वारा चार्जर 5V 4A का चार्जर है यह और काफी durable sturdy सा चार्जर दिखता है उसके बाद charging cable है micro USB और साथ ही यह अच्छी चीज है कि OPPO ने यहां पर earphones डालना भूला नहीं है एक medium segment के phone में भी earphones होना बहुत बहुत जरूरी है और यहां पर दिये गए है तो इस चोटे box में आपको एक इस तरह का blackish grey type का decent quality का protective case मिल जाता है उसके बाद एक paperwork यानि की information guide और warranty card और साथी SIM tray opening pin तो यह सब contents तो box के हो गए अब आते हैं directly phone पर और देख लेते हैं इसका एक quick look उसके बाद इसकी highlighted features को हम test करेंगे especially camera को तो आप देख सकते हैं इसमें 48 Megapixel का dual rear camera दिया गया है और screen size भी decent है water drop अला design है अभी इसमें 4000 mAh 4020 mAh की battery है वुक flash charge 3 के साथ और साथ ही इसमें hyper boost system boost technology भी है तो काफी अच्छी high expectations है मेरी इस phone से तो आप देख सकते हैं अभी हम आपस ये blue वाला variant है अच्छा सा normal decent slight gradation वाला इसमें design है S pattern आ रहा है आपर जब तक ये set होता है हम इसके बाहर के लुक के बारे में बात करते हैं back पर आपको dual rear camera का setup मिलता है साथी fingerprint sensor LED flash OPPO की tagging यह लेफ पर आपको splitted volume rocker मिल जाता है इधार आपको यहां यह sim tray का slot दिया गया है फटा-फट से open करके देखते हैं तो clearly आप देख सकते हैं यह hybrid SIM tray slot है याने कि दो nano sims या एक nano sim के साथ एक micro SD card अप लगा सकते हैं उसके बाद इस सरफ power button दिया गया है और bottom मे speaker grill है 3.5mm audio jack, mouthpiece और micro USB charging port तो guys micro USB charging port मुझे personally इतना आजकल पसंद नहीं आता पर अच्छी चीज यह है कि इसमें hook charging support करता है तो उससे जादा फरक भी नहीं पड़ता except data transfer थोड़ा slow रहता है बट उतना भी slow नहीं है it's fine तो यह noise cancellation mic है overall look ठीक ठाक है phone का तो guys phone हो गया set of कुछ इस तरह का screen दिखता है अच्छा है bright screen है अभी आप देख सकते है medium level पर इसकी brightness है बट काफी जादा bright है कोई issue नहीं आ रहा है screen यहाँ पर है 6.5 inches की full HD plus screen water drop वाला notch है दिया गया है जिसमें की front camera को यहाँ place किया गया है और ऊपर में यह यह piece है इसकी just ऊपर चोटा सा तो हम देख सकते हैं इसमें color OS version 6 जो की latest है Android version 9 Pie processor octa-core RAM 4 GB और internal storage 128 GB और जो octa-core processor है वो है Helio P70 battery इस phone का एक अच्छा highlight है क्यूंकि इसमें आपको 4020 mAh की बड़ी battery size मिल जाती है जिसका standby time काफी जादा है और साफ में VOOC charging मिल जाती है तो camera इस phone का एक अच्छा highlight है एक back पर जो setup मिलता है 48 MP plus 5 MP dual rear camera setup है primary sensor 48 MP 5 MP depth sensor और काफी सारे अच्छे modes भी इसमें मिल जाते है photo portrait night तो इसमें अलग से night photography के लिए low light photography अराम से कर सकते है panorama expert mode भी है जिसमें काफी सारे adjustment करके बड़िया shot निकाल सकते है time-lapse slow-mo और google lens inbuilt है तो overall सारे ही options आपको यहां देखने को मिल जाते है उसके पर अगर front camera की बात करें तो 16 MP का इसमें front camera दिया गया है जो यहां पर notch के अंदर डाला गया है मगर जो OPPO F11 Pro थ है यह हम normal F11 का review कर रहे है F11 Pro में आपको major difference दिखता है वो है कि इसमें जो front camera है वो pop-up होके निकलता है यहां पर वैसा नहीं है front में भी आपको photo, video, portrait वगेरा options मिलते है panorama और time-lapse भी है और इसका जो AI beauty mode है काफी सारे अच्छे options आपको वहां मिलेंगे बहुत सारी editing करके आप एक शांदार front camera selfie ले सकते हैं OPPO's की जो selfie है वो हमेशा से ही काफी popular रही है इस phone की और हमने बहुत कुछ इसमें इसकी camera की testing की है काफी सारे shots हमने लिए है थोड़ी बहुत shots हम अभी यहां पर देखते हैं मुझे इसके camera काफी अच्छा लगा देख सकते हैं night photography का यह shot है dim light में भी अच्छी pictures आप यहां पर expect कर सकते हैं selfies भी देख सकते हैं कितने अच्छे 48 megapixel का जो back camera setup है उसे काफी अच्छे photos निकल कर आए हैं जो आप directly use कर सकते हैं कहीं भी upload करने के लिए आपको ज़्यादा editing वगेरा करने की जरुवत नहीं पड़ती यहां पर देखी उसकी unboxing, first look भी देखा और कुछ camera samples भी देखें तो जो 48 megapixel का camera इसकी highlight है वो काफी अच्छा performance दिया मुझे बहुत बढ़िया कुछ shots मिले इस phone से और अपने price के हिसाब से यह काफी decent quality के photos आपको देता है और साथ में जो अच्छी चीज़े इसमें hyper boost भी दिया गया है जो आपकी phone की performance को और उसकी life को बढ़ाता है कहीना कहीं जाके तो overall सारे जो भी अच्छे features है उसके बाद जिस price पर इसे sale पर लगाया जा रहा है वो है 17,990 रूपे तो friends इस वीडियो में इतना ही अगर आपको वीडियो पसंदा है हो तो please like और share करें और मैदम टेक को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूले thank you and bye